दोस्तों आरबीआई की तरफ से बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है कि ई रूपी दिसंबर 2023 से लॉन्च हो जाएगा और चलना शुरू हो जाएगा। मतलब इंडिया का भी digital currency आ जाएगा। इस तरह की कुछ रिपोर्ट निकल के आ रही है, आप यूज़ करेंगे। वैसे मेरा सवाल आपसे ये है कि वर्ल्ड का पहला ई रूपी या फिर digital currency कौन सा था, कमेंट में ज़रूर बताइए। नहीं पता है तो हम आपको बताते हैं। बिटकॉइन 2009 में लॉन्च किया गया था। तो इस तरह की कुछ अपडेट है और आज इसका वैल्यू क्या है कमेंट में ज़रूर बताइए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। मेरा नाम है Raza khan, आप देख रहे हैं Tech Box. मॉर्निंग में काफ़ी ज़बरदस्त वीडियो डाल दिया, जाके ज़रूर देखिए। अगर आपका Realme 10 Pro Plus में कोई प्रॉब्लम चल रहा है तो आज फिक्स कर सकते हैं। बात करते हैं poll की, आपके हिसाब से कौन सा नेटवर्क सबसे ज़बरदस्त है? तो सबसे ज़्यादा वोट आए हैं जियो को। 53% लोगों ने कहा कि जियो का 5G network बहुत ही ज़बरदस्त है। बाकी के 26% लोगों ने कहा कि भैया एयरटेल का 5G, और कुछ अल्ट्रा लेजेंड है 2% 5% लोग ऐसे जो बीएसएनएल कहते हैं। आप कौन सा यूज़ करते हैं कमेंट में ज़रूर बताइए।
कौन है ये लोग?
तो चलिए पहले अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो बात करते हैं व्हाट्सअप की। व्हाट्सअप ने सेफ्टी टूल लॉन्च कर दिया है कि आप किसी भी ग्रुप में अगर जाएंगे तो वहां पर किसी भी तरह का मतलब मैसेज वगैरह कौन करेगा नहीं करेगा किस तरह का है, तो इसमें सेफ्टी टूल में बहुत सारी चीज़ को ऐड कर दी गई है जिसके हिसाब से अब स्पैम वगैरह नहीं होगा। वहीं बात करते हैं स्कैम की, तो ऐसा बताया जा रहा है कि पब्लिक एरिया में जहाँ पर आपको यूएसबी पोर्ट मिलता है घुसेड़ने के लिए और अपना फ़ोन को चार्ज करने, जैसे एयरपोर्ट हो गया, रेलवे स्टेशन हो गया या फिर कोई सरकारी दफ्तर वगैरह हो गया, तो वहाँ पर जैसे मिलता है तो उससे क्या कर रहे हैं हैकर टारगेट कर रहे हैं आपके फ़ोन को और आपका डेटा को लीक कर रहे हैं। इस तरह की कुछ अपडेट निकल के आ रही है। क्या आप सिक्योर रहते हैं और ये सब जगह में चार्ज करते हैं फ़ोन को? कमेंट में। चलिए अगले अपडेट की तरफ बढ़ते हैं तो बात करते हैं नेटवर्क की। और नेटवर्क के मामले में जियो और एयरटेल चल रहा है, लेकिन वी का भी आने वाला है। आप लोगों को ये चीज़ पता है कि 5G आने वाला है, लेकिन ख़ास बात यह है आज के न्यूज़ में कि अडानी ग्रुप ने अपना 5G launch करने वाला है बहुत ही जल्दी इंडिया में, जिससे मोनोपोली जो हो रहा है इंडिया में, जो चार्जेस वगैरह लग रहा है वो कम हो जाएगा। इस तरह की कुछ अपडेट है। वहीं बात करते हैं threads की, तो threads में नया अपडेट आया है जिसके हिसाब से बहुत सारी नई नई फीचर्स आ रही है, तो जाके देखें। वहीं बात करते हैं मेटा की, तो मेटा का ऐसा कहना है कि दुनिया के 40% लोग ऐसे हैं जो फेसबुक का यूज़ करते हैं।
ये फंस गया।
इस तरह की कुछ अपडेट निकल के आ रही है। वहीं बात करते हैं आप ट्विटर की, तो बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है ट्विटर की तरफ से कि ट्विटर में अब वॉइस कॉल और वीडियो कॉल का फीचर्स आ चुका है। एक टैब दिख रहा है आपको जो आप स्क्रीन में देख रहे हैं, ये बीटा है, अभी सब लोगों को नहीं मिला है, कुछ लोगों को मिला है। अगर आएगा तो आप ट्विटर में सबसे पहले कॉल किसको करना चाहेंगे? वैसे गर्लफ्रेंड है या नहीं ट्विटर में, कमेंट में जरूर। चलिए बात करते हैं अब iphone 15 की, तो 15 और 15 प्रो में एक ही सेंसर देखने को मिलेगा 48 मेगापिक्सल का, उसके बाद अल्ट्रा वाइड ये सब है, लेकिन एक ही कैमरा सेंसर देखने को मिलेगा। इस तरह की कुछ अपडेट निकल के आ रही है जो 48 मेगापिक्सल का होगा। वक्त होता आपके सवाल लेने का, तो साइन डॉट ब्लॉग भाई का सवाल है कि मैंने सुबह में जो वीडियो दिया Realme 10 Pro Plus के ऊपर, तो उसमें उन्होंने क्या देखा कि मेरा जो डिस्प्ले है उसमें एनालॉग सिस्टम जो चल रहा है, मतलब घड़ी, वो ब्लैक कलर में और इनका वाइट कलर में है। तो ये बोल रहे हैं कि ब्लैक में कैसे करेंगे, तो सिंपल है, नोटिफिकेशन को डाउन करिए, डार्क मोड को ऑन कर दीजिए, आपका ब्लैक हो जाएगा।
समझ रहे हो?
वैसे आप दुनिया में ब्लैक ब्लैक क्यों खेलना चाह रहे हैं, कमेंट में जरूर। चलिए बात करते हैं आप Xiaomi की। तो सबसे पहले Redmi 12 का फर्स्ट लुक देख सकते हैं, कुछ इस तरह का है। लेकिन Redmi 13 पे ट्विस्ट आ गया है कि Redmi 13 में दो फोन दिख रहा है। पहला जो होगा Redmi Note 13 जो ट्रिपल रियर कैमरे के साथ आएगा, और जो और दूसरा जो होने वाला है Redmi Note 13 Pro Plus या Max जो भी बोल सकते हैं, जो क्वाड कैमरे के साथ देखा जा रहा है। इस तरह की कुछ अपडेट है। वहीं चाइना में 3 अगस्त को लॉन्च होने वाला है Mi Mix Fold 3। अब इस तरह का कुछ है। वैसे कल एक सुबह में ज़बरदस्त वीडियो आ रहा है कि अपकमिंग स्मार्टफोन जो अगस्त के मंथ में आने वाले हैं वो कौन-कौन सा है, तो उस पर डिटेल वीडियो हमने किया है, कल वीडियो आपको मिल जाएगा, स्टे ट्यून करिए। और बात करते हैं पोको की। पोको का बर्ड आने वाला है जो ग्यारह सौ निन्यानवे रुपये में आएगा। इसकी लॉन्चिंग प्राइस वगैरह सब कुछ आ गई है और 29 जुलाई को ये लॉन्च होगा। इस तरह की कुछ अपडेट है। 30 घंटा का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा, ई एन सी का सपोर्ट है और फर्स्ट लुक देख सकते हैं कुछ इस तरह का। आप लेना चाहेंगे कमेंट में जरूर बताइए। बात करते हैं अब Realme की। बहुत बड़ी खबर आ रही है कि Realme gt neo6 ये जो है ग्लोबली जाने वाला है Realme GT Neo 5 के नाम से। अब इंडिया में ये 5 के नाम से आएगा, 6 के नाम से आएगा या फिर सिर्फ GT के नाम से आएगा, कमेंट में जरूर बताइए। चलिए बात करते हैं सैमसंग की। सैमसंग की तरफ से बहुत सारी खबर है, कल उनका लॉन्च इवेंट भी था। तो सबसे पहले बात करते हैं सैमसंग का one ui6 point zero दो अगस्त को बीटा टेस्टर के लिए रोल आउट किया जाएगा। वहीं बात करते हैं सैमसंग का S twenty three F E, ये जो फ़ोन है ऐसा बताया जा रहा है कि बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाला है एक्सोनोस 2200 प्रोसेसर के साथ। बात करते हैं आप सैमसंग के लॉन्च इवेंट मतलब अनपैक्ड इवेंट की, जिसमें 4 प्रोडक्ट लॉन्च हुए हैं। पहला फ्लिप, फोल्ड, इनका वॉच और टैब। तो सबसे पहले बात करते हैं फ्लिप की, तो इसमें मिलता है स्नैपड्रैगन 8 जनरेशन 2, दोनों में ही 8 जनरेशन 2 मिलता है। यहाँ पर एमोलेड डिस्प्ले 6.7 इंच का और 3.4 इंच का ऑटो डिस्प्ले देखने को मिलता है जो 120 हर्ट्ज के साथ है। यहाँ पर जो कैमरा है इसका बारह प्लस बारह का रियर कैमरा, 10 का सेल्फी, सैंतीस सौ मिली एम्पेयर आवर की बैटरी। इसकी प्राइस जो आई है स्टार्टिंग वेरिएंट 86,000 रुपीज़ से आता है, जो बहुत बड़ी बात है। बात करते हैं फोल्ड साइज की, तो फोल्ड में भी जनरेशन 2 के साथ आता है, 7.1 इंच का इनर डिस्प्ले और 6.7 इंच का आउटर डिस्प्ले देखने को मिलता है। यहाँ पर जिसका कैमरा दिया गया है बारह प्लस बारह प्लस पचास मेगा पिक्सल का रियर कैमरा, दस प्लस चार मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा। यहाँ पर चवालीस मिली एम्पेयर आवर की बैटरी और फास्ट चार्जिंग। इसकी जो प्राइस स्टार्टिंग प्राइस शुरू होती है 1,44,000 रुपये से। इस तरह की कुछ न्यूज़ निकल के आ रही है। बात करते हैं इनका टैब जो 3 वेरिएंट पे आता है, tab S nine, tab S nine pro और, और टैब एस नाइन अल्ट्रा, तीनों ही 8 जनरेशन 2 के साथ आता है, लेकिन साइज अलग अलग है। यहाँ पर जो कैमरा वगैरह दिया गया है टैब टैब एस नाइन अल्ट्रा में थर्टीन प्लस थर्टीन का रियर कैमरा, दस प्लस एट का सेल्फी कैमरा। वहीं बात करते हैं प्रो की, तो इसमें भी थर्टीन प्लस थर्टीन का रियर कैमरा, लेकिन 10 का सेल्फी कैमरा और और टैब एस नाइन में नॉर्मल थर्टीन मेगापिक्सल का रियर कैमरा, दस आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। बाकी एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज के साथ दिया गया है, अलग अलग साइज में भी आता है। बात करते हैं इसकी स्टार्टिंग प्राइस जो आज शुरू होती है सिक्सटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ से, इस तरह का कुछ है। वहीं बात करते हैं इनका वॉच सिक्स, तो चार तरह का वॉच सिक्स लॉन्च हुआ है, दो छोटा है दो बड़ा है। फोर्टी एम एम से शुरू होता है और फोर्टी सेवन एम एम तक का जाता है। इसका प्राइस जो शुरू होता है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ से और उसके बाद आप चालीस नब्बे अस्सी नब्बे हज़ार तक का जा सकते हैं, इस तरह का कुछ है। आपको कैसा लगा ये सारा पैकेज कमेंट में ज़रूर बताइए।
बात करते हैं वीवो
का वी ट्वेंटी नाइन ये जो है स्नैपड्रैगन सेवन सेवन एट जी के साथ लिस्ट हो गया है गूगल प्ले कंसोल में आज के डेट में। इस तरह की कुछ अपडेट निकल के आ रही है, लेना चाहेंगे ये फ़ोन कमेंट में ज़रूर। वहीं बात करते हैं ओप्पो का ए टू, ये भी फ़ोन आने वाला है बहुत ही जल्दी, एमोलेड डिस्प्ले वन ट्वेंटी हर्ट्ज के साथ और फर्स्ट लुक देख सकते हैं।
वही बात
बात करते हैं अब वन प्लस की, तो वन प्लस का ऐसा कहना है कि इनका जो फोल्ड सीरीज में वन प्लस का फोल्ड फोन लॉन्च होगा उसका नाम फोल्ड नहीं रहेगा, वन प्लस ओपन रहेगा। इस तरह की कुछ अपडेट निकल के आ रही है। अब नाम चेंज करने से तो नहीं होगा, ये तो रीब्रांड है, सबको ही पता, हमें भी पता। आपको लगता है ये रीब्रांड होगा या कुछ अलग करेगा वन प्लस, कमेंट में जरूर। बात करते हैं एंड न्यूज़ की, तो व्हाट वन प्लस का एस टू प्रो ये जो है हमारे चंद्रयान थ्री का नीचे का एरिया को लेकर इन्होंने टीस किया है और बहुत ही जल्दी ये लॉन्च होगा।
बताइए।
और जब ये चंद्रयान थ्री की बात कर रहे हैं तो हो सकता है ये फ़ोन इंडिया में आए, इस तरह के वो लोग टीस कर रहे हैं। आपको जो भी लगता है ज़रूर बताइए कमेंट। तो दोस्तों tech news होती है खत्म। उम्मीद है वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, मॉर्निंग वाला वीडियो को ज़रूर देखिए और आपकी क्या राय है वन प्लस के फ़ोन में कमेंट में ज़रूर बताइए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में।